लोगसबा चुनाओं में बीजेपी को दूसरी पार्टियां जिताएंगी इन छे राज्यों की 60 सीटें समझिये ये फॉर्मूला क्या है नमस्कार दोस्तों मैरा दमजिंग और आपस भी का टिडर न्यूज में स्वागत है 2019 के लोगसबा चुनाओं में बीजेपी ने अकेले 303 सीटों का आकड़ा पार कर लिया था लेकिन साल 2024 में होने वाले लोगसबा चुनाओं में यही पार्टि कई राज्यों में 6 तरे पार्टियों को अपने पाले में लाना चाहती है आने वले लोगसबा चुनाओं से पहले जहां एक तरफ सभी विपच्छे पार्टिया एक तूसरे के साथ गडबंदन कर बीजेपी को चुनाओती देने की तैयारी में है वहीं दूसरी तरफ भारते जनता पार्टी अपना दल से लेकर लोग जनसकती पार्टी तक नेशनल पीपुल्स पार्टी से लेकर टिपरा मोथा तक सभी छेत्रे पार्टी को अपने साथ मिलाना चाती है लेकिन सवाल उठता है कि आखिर क्यों दोहजार चौबिस चुनाओं में छेत्री पार्टी का साथ होना बीजेपी के लिए कितना जरूरी है 2019 के लोगसबा चुनाओं में बीजेपी ने अकेले अपने दंपजीत का आकड़ा पार कर लिया था 303 सीटे जीत कर पार्टी ने ये साबिक कर दिया है कि वो अकेले सरकार बनाने में सच्छम है लेकिन पिसले चार सालों में जो हुआ उसका अनुमान साइध ही बीजेपी ने लगाया होगा जहां एक तरब बीजेपी अलग अलग राज्यों में फिर चाहें वो गुजरात हो या मद्यप्रदेश उत्तरप्रदेश हो या हर्याना सरकार बना रही थी वहीं कुछ राज्यों में बीजेपी के दोस्त यानी की गड़बंदन वाली पार्टी उसका साथ छोड़ रही थी बिहार की लोग जनसक्ती पार्टी लव हेट रिस्ता रखने वाली जनता दल यूनाइटेड गोवा में बीजे सरदेशाई की गोवा फॉरवर्ड पार्टी तमिल नाडू की डिम डी के पस्चिम बंगाल में गोर्खा लैंड की मांग करने वाली गोर्खा जन्मुक्ती मोर्चा राजस्थान की राश्य लोकतांत्रिक पार्टी और पंजाब में सी रोमडी अकाली दल ये वो पार्टियां हैं जिन्होंने बीजे पी के साथ 2019 के बाद छोड़ दिया इन पार्टियों की अपने अपने छेत की राजनीती में अच्छी गाशी पकड़ थी वहीं इनके अलावा कई पार्टियां ऐसी रही जिन्होंने बीजे पी का साथ तो नहीं छोड़ा लेकिन उनके अंदर खुद मद्धेद देखने को मिले जैसे सियू सेना साल 2019 के लोकसभा चुनाओं में सियू सेना और बीजे पी ने मिलका चुनाओं लड़ा था और 48 में से 41 सीटों पर जीत हासिल की थी लेकिन अभी एक साल पहले सियू सेना में क्या हुआ ये हम सब ने देखा अब सियू सेना भी दो भाग में बट गई है यहां दिल्चस पर बात ये है कि इतने राजनेतिक उठक पटक के बाद भी इस राज्य में सरकार बनाने के लिए बीजे पी को महारास्ता की पार्टी सियू सेना की ज़रुत पढ़ गई और दोनों ने मिलकर वहां सरकार लकिन चार साल में गडबंधन को पूरा गड़ी थी बिगड़ गया राम विलास पासवान के निधन के बाद चिराक पासवान ने 2020 में एंडिये से अलग होकर चुनाओ लड़ने का फैसला लिया था फिर पार्टी में चाचा पसुपती पारस और चिराक पासवान के बीच म मानना है कि ये बीजेपी का ही प्लान था पिसले चार सालों में बीजेपी को सबसे बड़ा नुकसान खास कर तीन पार्टियों से हुआ है वो तीन पार्टियां है सी रोमडी अकाली दल जनता दल यूनाटेट और सिउसेना अब सवाल उठता है कि क्या इन तीनों ही बीजेपी को आने वाले लोगसभा चुनाओं में सीटों का नुकसान होगा पॉलिटिकल्स एक्सपर्ट्स और पटना यूनिविश्टी के प्रोफेसर वीर सिंग ने एक मीडिया हाउस से बातचीत में कहा मेरा मानना है कि ये वो पार्टिया है जिनका वर्तमान में उनके राज्य में दबदबा कम हो गया है साल 2022 में हुए विधान सबाद चुनाओं में हमने देखा था कि कैसे एक समय पर पंजाब की सबसे बड़ी पार्टी मातर तीन सीटों पर सिमट कर रह गई स्री रोमरी अकाली दल का साथ चूटने से बीजेपी को कुछ खास नुकसान नहीं मिलेगा अगर सियुसेना की बात करें तो 48 लोगसबा सीट काफी ज़्यादा होते हैं लेकिन यहां इंटरेस्टिंग बात ये है कि सियुसेना का बड़ा गुट अभी भी बीजेपी के महत तो पता है इसलिए पार्टी बिल्कुल नहीं चाहती है कि ये साथ चूटे एक्सपर्स का मानना है कि बिहार में जेडियू का साथ चूट जाने से बीजेपी को जरूर नुकसान होगा क्योंकि पिसले लोगसबा चुनाओं में बीजेपी, जेडियू, एलजेपी ने मि कुमार के अलग होने के बाद अकेले पड़ी बीजेपी अपनी कुनबा बढ़ाने की दिसा में कवायत तेज कर दी है, बीजेपी बिहार के छोटी पार्टियों पर जादा ध्यान दे रही है, पिसले लोगसबा चुनाओं में जेडियू को 16 सीटे मिली थी, लेकिन इस बार अैन्डियर से अलग होने के कारण बीजेपी को इन 16 सीटों का नुपसान हो सकता है, यही कारण है कि पार्टिर राजगी छेत्रे पार्टी का रुप कर रही है, बीजेपी उपेंद्र कुसवाहा के पार्टिर राष्टे लोग जनता दल और लजेपी को अपने साथ ला सकत बीजेपी का साथ छोड़ने के कारण जो जेडियू के OBC वोटर्स जो बीजेपी के पाले में जाने वाले थे वो पूरे तो नहीं पर कुछ इन पार्टियों पर जरूर भरोसा दिखाएंगे उपेंदर कुसवाहा का 13 से 14 जिलों में प्रभाव है और वोट के हिसाब से प्रदेश में कुसवाहा की करीब 5 से 6 फीजदी अबादी है पासवान समाद दलित में आता है और प्रदेश में उसकी करीब 4 समदो 2 फीजदी हिस्सेदारी है इसी तरह मांजी समुदाय की अबादी भी करीब 4 फीजदी है हाल ही में बीजेपी बिहार के अद्दक संजज जैसवाल ने चिराग पासवान से भी मुलागात की थी छोटी छोटी पार्टियों में देखें तो LGP का अपना बोलबाला है ये वो पार्टिया हैं जो बहुत ज़्यादा बड़ी तो नहीं लेकिन राज के राजनीती पर इनका प्रभाव है और बीजेपी ऐसी पार्टियों के साथ बातचीत कर रही है बिहार की तरह ही उत्तर प्रदेश में भी बीजेपी कई छेत्रे पार्टियों को अपने साथ लाना चाती है फिर चाहें वो निसाद समुदाय को साथ लाने वली निसाद पार्टी हो या फिर कुर्मी वोट बैंक पर ध्यान देते हुए अपना दल का साथ देना या फिर सुहेल देव भारती समाज पार्टी के ओम प्रकास राजबर से बातचीत करना अगर यहां इन छोटी पार्टीयों का साथ मिल जाता है तो बीजेपी को लगबग 10 सीटों का फायदा हो सकता है यही कारण है कि बीजेपी लगाता छोटी पार्टीयों को साथ लाने की कोशिश कर रही है और यह कोशिश के वर उत्तर प्रदेश बिहार तक ही सीमित नहीं है नौर्थ इस्ट की बात करें तो तरी पूरा इलेक्सन में सबसे ज़्यादा चर्चा में आई पार्टी टिपरा मोथा के साथ भी बीजेपी गडबंदन करना चाती है क्योंकि आदिवासी इलाकों में टिपरा मोथा की पकड़ काफी अच्छी बन गई है वही नागा लैंड में नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी और वही मेगाले में नेशनल पीपल्स पार्टी के साथ बीजेपी का कटबंदन पहले से है जिससे उस छेतर में बीजेपी की पकड़ लोगसभा के लिहाज से काफी मजबूत हो गई है अगर बात साउथ की करें तो केरल में बीजेपी भरत बीडीजेएस, AIADMK, JRS, केरल कॉंग्रेस, KKC, SJD इन पार्टियों का साथ बरकरार रखना चाती है तमिल नाडू में बीजेपी AIADMK को अपने साथ रखने की पूरी कोशिश कर रही है हालांकि Local Body Election में दोनों पार्टियों ने गडबंदन तोड लिया था लिकिन 2024 को लेकर दोनों ही पार्टियों का कहना है कि साथ में ही लडएंगे जहां जहां बीजेपी के बिना गडबंदन की सरकार है, वहां बीजेपी इरिजनल पार्टी जादा ध्यान दे रही है दच्छड भारत बीजेपी के लिए काफी जादा महत्पूर्ण है इस छेतर में 133 लोकसाबा सीटों पर चुनाओ होने से जिस पर जीत हासिल करना बीजेपी के लिए बहुत जरूरी है अगर करनाटक को छोड़ दे तो साउथ के हर राज में बीजेपी स्ट्रगल कर रही है और इसी का समधान निकालने के लिए पार्टी ने 18 साल बाद तिलंगाना की राजदानी हैदराबाद में राष्ट कारिकारने की बैटक की थी जिसमें दच्छड में पार्टी का विस्तार कैसे हो इस पर खास जान दिया गया था साउथ में अगर बीजेपी को पैर पसारना है तो बहुत जरूरी होगा कि भारते जनता पार्टी इन राज़ों के छेत्रे पार्टीयों से हाथ मिलाए केसीयार की पार्टी के कई नेता भी कई बार केंदर सरकार की तारीव करते हुए नजर आ चुके हैं बीजेपी चाहेगी कि ये सब छोटी छोटी पार्टीयों का साथ उन्हें ही मिले आईए अब समझते हैं कि इन सभी सीटों का गडित क्या है महाराष्टरा में बीजेपी 23 सीट जीट चुकी है यहां कुल 48 सीटे हैं फिसले चुनाओ में सुषेना 18 जीती थी इस बार 25 सीट पर विसेज फोकस है क्योंकि कॉंग्रेस एन्सीपी के साथ उद्दो ठाकरे भी हैं हाल ही में CSGS के सर्वे में महाराष्टरा में बीजेपी के सीटों में कमी आने की बात कही गई है बिहार में RJD और ZU समय साथ पार्टियों का गडबंदन सामने है 2014 में ZU से अलग होकर बीजेपी 31 सीटों पर जीत दज की थी 9 सीटों पर गडबंदन को जीत मिली थी बिहार में गडबंदन कर बीजेपी 10 सीटों पर मजबूत उपस्तित दर्ज करना चाह रही है 2019 में बीजेपी को 17 सीटें मिली थी यहां बीजेपी ने 25 प्लस का टार्गेट रखा है उत्तर प्रदेश में 16 सीटों पर बीजेपी को हार मिली थी इन में पुरवान चल की 10 सीटे हैं इन इलाकों में राजबर वोटर्स काफी प्रभावी माने जाते हैं बीजेपी इसलिए ओम प्रकास राजबर को साथ रही है हर्याना में जाट और नान जाट की सियासत में बीजेपी के लिए हर्याना की डगर मुश्किल है पार्टी इस बार जननायक जनता पार्टी से चुनाओं से पहले गड़बंदन करेगी आईए अब जानते हैं कि बीजेपी छोटी छोटी पार्टीयों को क्यों साथ लाना चाहती है पटना यूनिश्टी के राजनितिक विग्यान के प्रोफेसर वीर सिंग ने एक मीडिया हाउस को दिये इंडर्व्यू में कहा बीजेपी आने वाले लोगसभा चुनाओं में किसी भी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहती है अलंकि साल 2019 में हुए लोगसभा चुनाओं में बीजेपी का प्रदसन काफी अच्छा था लेकिन बीते चार सालों में कई राजनितिक बदलाओं हुए हैं बीजेपी नहीं चाहेगी कि इसका असर लोगसभा के चुनाओं पर पड़े इसलिए छेतरे दलों को साथ लाने के लिए पार्टी पूरी मेनत कर रही है अब देखना ये होगा कि 2024 तक बीजेपी कौन कौन सी पार्टी को अपने साथ लाने में सफल हो पाएगी Bureau Report Trigger News